जापान की मून मिशन स्नाइपर ने शुक्रवार की देर रात चाँद पर सफलतापूर्वक लैंडिंग कर ली है। जापानी स्पेस एजेंसी नाक्सा के प्रेसिडेंट हिरोशी यमाकावा ने मिशन की सफल लैंडिंग की पुष्टि की है। एजेंसी के अधिकारियों ने कहा कि स्पेसक्राफ्ट का कंट्रोल रूम से संपर्क हो गया है। हालाँकि स्पेसक्राफ्ट को सोलर जनरेटर अभी काम नहीं कर पा रहे हैं। फिलहाल स्पेसक्राफ्ट पूरी तरह से अपनी बैटरी पर निर्भर है और इसी के साथ रूस, चीन, अमेरिका और भारत के बाद जापान चाँद पर मून मिशन की सफल लैंडिंग कराने वाला दुनिया का पांचवा देश बन गया है। बता दें कि स्नाइपर 25 दिसंबर को चाँद की ऑर्बिट में पहुँचा था, तब से ये चाँद की सतह की तरफ बढ़ रहा था। स्नाइपर पहले हुए मून मिशन में लैंडिंग के लिहाज से सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी से लैस है। रडार से लैस स्लिम लैंडर चंद्रमा के इक्वेटर पर लैंड कर चुका है।